हेलो दोस्तों, मैं संदीप लोयल आप सभी का Loyal Classes पे स्वागत करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपने एग्जाम की बढ़िया तैयारी कर रहे होंगे। तो एक बार फिर से आप सभी के बीच और pinnacle publication का 6th एडिशन है जीएस 6500 का। अगर आप सब एसएससी के अपकमिंग एग्जाम, चाहे वो सीजीएल हो, सीएचएसएल हो, एमटीएस सिलेक्शन पोस्ट, अगर आप सब इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आप सबको पता हो ये बुक आप सबके लिए काफी हेल्पफुल हो सकती है, क्योंकि फरवरी 2024 के सभी एग्जाम तक की अपडेटेड बुक हो गई है और कंटेंट जो है आप सबको यहाँ पे विद डिटेल सॉल्यूशन दिया गया है। pinnacle publication का 6th एडिशन है। आज हम लोग यहीं से जो है एसएससी के प्रीवियस क्वेश्चनों को करने वाले हैं और हिस्ट्री से हमारी क्लास रहने वाली है। हिस्ट्री से, इतिहास से, मध्यकालीन इतिहास, मेडिवल हिस्ट्री हम लोग पढ़ने वाले हैं। मेडिवल हिस्ट्री में और हमारा टॉपिक यहाँ पे रहने वाला है विदेशी आक्रमण, फॉरेन इन्वेजन्स। चाहे वो महमूद गजनवी हो, मोहम्मद गौरी हो गया है, चंगेज खान है, तैमूर है, उनके हमले, किसकी जीत हुई, किसकी हार हुई, कब हमला किया था, या हम यूँ कहें कि एसएससी ने अपने एग्जाम में कहाँ से क्या क्वेश्चन पूछा हुआ है, उसको हम लोग यहाँ से पढ़ेंगे। उससे पहले एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, आप सब जो है SSC Loyal Classes Telegram channel है, आप इसे ज्वाइन कर लीजिएगा Telegram Channel को, ताकि आप सबको ये PDF भी और जो इन्फॉर्मेशन भी है वो भी आप सबको मिलती रहे क्लास के बारे में भी। ठीक है, चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए क्लास पे आते हैं। 279 से क्वेश्चन हमारा स्टार्ट होता है यहाँ पे मेडिवल हिस्ट्री में। In which year Timur's invasion of Delhi took place? Timur का दिल्ली पर आक्रमण किस वर्ष में हुआ था? तेरह सौ अठानवे, बारह सौ इक्कीस में, चौदह सौ बानवे या पंद्रह सौ छब्बीस? एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि जब तैमूर ने दिल्ली पर आक्रमण करा था उस समय सल्तनत काल का शासन चल रहा था और किसका शासन चल रहा था? या यूँ पूछता है कि तैमूर के हमले के समय दिल्ली पर इस वंश का शासन लगभग समाप्त हो गया था। किस वंश का शासन जो है वो लगभग समाप्त हो गया था? तो बताना यहाँ से भाई, सही आंसर क्या होगा? तेरह सौ अठानवे में तैमूर ने दिल्ली पर हमला कब करा था? तेरह सौ अट्ठानवे में करा था। पंद्रह सौ छब्बीस में फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत होता है। फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत हुआ था जो कि बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच लड़ा गया।
बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में ये युद्ध होता है, जिसमें बाबर की जीत होती है और मुगल वंश की स्थापना होती है। इब्राहिम लोदी सल्तनत काल का पहला शासक था जो युद्ध स्थल में मारा गया। जीके को पढ़ना है और बहुत तसल्ली से पढ़ के आना है। यहाँ जी से मतलब है स्लेव डायनेस्टी, जी से मतलब गुलाम वंश। के से हो गया है आपका खिलजी डायनेस्टी, टी से है Tughlaq dynasty, Tughlaq dynasty, S से हो गया है सैयद डायनेस्टी और एल से है लोधी डायनेस्टी। अब गुलाम वंश का शासन जो है वो 1206 से लेके 1290 तक रहता है। खिलजी वंश का शासन 1290 से लेके 1320 तक रहता है। तुगलक वंश का शासन 1320 से लेके तेरह सौ अट्ठानवे तक रहता है और तेरह सौ अट्ठानवे में तैमूर के हमले के समय तुगलक वंश का शासन लगभग समाप्त हो गया था। तैमूर का सेनापति खिजर खान 1414 में जो है सैयद वंश की स्थापना करता है, जिसका शासन चौदह सौ इक्यावन तक रहता है। और लोधी वंश का शासन चौदह सौ इक्यावन से पानीपत के पहले युद्ध यानी 1526 तक रहता है। ये पांच डायनेस्टीज आप सब दिल्ली सल्तनत में बहुत अहम रोल रहते हैं और उनको जरूर पढ़ना है। एसएससी यहाँ से क्वेश्चन पूछता है। सही आंसर हुआ ऑप्शन ए, तैमूर का हमला तेरह सौ अट्ठानवे में होता है। नेक्स्ट पे आओ। Which of the following was last invasion by Mahmud Ghazni outside Punjab? निम्नलिखित में से कौन सा महमूद गजनवी का पंजाब के बाहर अंतिम आक्रमण था? सोमनाथ, मथुरा, कलिंजर और कन्नौज। महमूद गजनवी जो है इसने 1000 से लेके 1027 तक मान लीजिएगा कुल मिला के 17 बार भारत पर हमला करा था। पहला हम जो पढ़ के आते हैं जयपाल, पंजाब के शासक हुआ था, जयपाल के साथ पढ़ के आते हैं, ठीक है। सोमनाथ का हमला हुआ था पंजाब के बाहर अंतिम, और ये 1025 में। जब ये सोमनाथ को लूट कर जा रहा था गजनवी, तो जाटों ने इसे लूटने का काम करा था और महमूद गजनवी का अंतिम अभियान जो है वो जाटों के खिलाफ था। अब इसका अंतिम अभियान था 1027। तो पंजाब के बाहर जो है अंतिम आक्रमण कौन सा था यहाँ? सोमनाथ। बहुत फेमस है ये सोमनाथ भाई। ऑप्शन आप सबका यहाँ पे इस क्वेश्चन का ए सही आंसर होगा। महमूद गजनवी के साथ अल बरूनी भी भारत आता है। इतिहासकार अल बरूनी एक पुस्तक लिखता है तहकीक हिंद या किताब अल हिंद, भारत की खोज नामक पुस्तक इसने लिखी थी भाई अल बरूनी के द्वारा। यहाँ पे ऑप्शन ए सही आंसर होगा। नेक्स्ट पे आओ, इसके बाद फिर Between who among the following the battle of Chandawar take place? Chandawar का युद्ध निम्नलिखित में से किसके बीच होता है? जयचंद और महमूद गजनवी, जयचंद और मोहम्मद गौरी, पृथ्वीराज थर्ड और मोहम्मद गजनवी, पृथ्वीराज थर्ड और मोहम्मद गौरी। सही आंसर क्या होगा? पहला तो देखिएगा ऑप्शन जो डी है, पृथ्वीराज चौहान या पृथ्वीराज थर्ड और मोहम्मद गौरी के बीच जो है बैटल ऑफ तराइन होता है। बैटल ऑफ तराइन हुआ था। फर्स्ट बैटल जो है ये कब होता है? तो ये ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था तराइन का पहला युद्ध। और जो सेकंड बैटल है ये कब हुई थी? तो ये ग्यारह सौ बानवे में हुआ था। पहले युद्ध में जो है पृथ्वी की जीत होती है, पृथ्वी की विक्ट्री हुई थी। दूसरे युद्ध में जो है गौरी की विक्ट्री होती है, भाई गौरी की जीत होती है। कारण क्या था? इस युद्ध में मोहम्मद गौरी का साथ देता है कौन? गढ़वालों का शासक जयचंद। तो जयचंद का साथ मिला था। और फिर जयचंद और गौरी के बीच में युद्ध होता है चंदावर का युद्ध, बैटल ऑफ चंदावर। ये बहुत फेमस युद्ध है इतिहास में, यहां से एसएससी क्वेश्चन पूछता है। ये ग्यारह सौ चौरानवे में हुआ था, इसमें भी मोहम्मद गौरी की जीत होती है। यानी इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हुआ? जयचंद और मोहम्मद गौरी के बीच में जो है चंदावर का युद्ध होता है। और कब हुआ था ये युद्ध? ग्यारह सौ चौरानवे में होता है। तो ऑप्शन जो होगा आप सबका इस क्वेश्चन का बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, the famous Arabic scholar Al Biruni came into contact with India through Indus the 11th century AD. प्रसिद्ध अरबी विद्वान अल बरूनी जो है ग्यारहवीं शताब्दी में किसके साथ भारत आया था? अभी बताया था, अब्दुल्ला शाह गाजी, महमूद गजनवी, अल वहीद, अल वलीद प्रथम और मोहम्मद बिन कासिम। पहले हमले मोहम्मद बिन कासिम करता है फॉरेन इन्वेजन में, तो ये महमूद गजनवी के साथ भारत आया था। तो ऑप्शन क्या होगा आप सबका? बी। इसकी प्रसिद्ध पुस्तक जो है वो क्या है? तहकीक हिंद, तहकीक हिंद और भारत की खोज या किताब उल हिंद। तो यहां से ध्यान रखने वाला क्या है भाई पॉइंट? ऑप्शन बी सही आंसर है। नेक्स्ट पे आते हैं, When did the Mongol ruler Genghis Khan die? Mongol शासक चंगेज खान की मृत्यु कब हुई थी? 1219 में, 1210, 1235 और 1227। तो चंगेज, देखिए ये क्वेश्चन भी पूछा है और ये सीजीएल के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। चंगेज खान की मृत्यु जो है वो 1227 में हुई थी। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आप सबका यहाँ पे इसका? डी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं। Who among the following was the best known Chahaman ruler? निम्नलिखित में से सबसे प्रसिद्ध चाहमान शासक कौन था? सीजीएल के एग्जाम में है सबसे प्रसिद्ध चौहान शासक है चाहमान। पृथ्वीराज थर्ड यानी पृथ्वीराज चौहान, पृथ्वीराज फर्स्ट, वासुदेव और विग्रहराज सेकंड। तो सही आंसर क्या होगा? पृथ्वीराज थर्ड या पृथ्वीराज चौहान चाहमान के अंतिम शासक और सबसे प्रसिद्ध शासक हुए थे। इनके साथ आप सब जो है वो बैटल ऑफ तराइन पढ़ के आते हो, जो एग्जाम में पूछी जाती है। बैटल ऑफ तराइन, तराइन का युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे और ग्यारह सौ बानवे में। ठीक है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आप सबका यहाँ पे इसका? ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पे आओ। In which year did Mongols under Genghis Khan invade Transoxiana in north east Iran? देखिए ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है। चंगेज खान के नेतृत्व में मंगोलों ने किस वर्ष उत्तर पूर्वी ईरान में ट्रांसऑक्सियाना पर आक्रमण किया था? उत्तर पूर्वी ईरान में ट्रांसऑक्सियाना पर आक्रमण करा 1219 में, 1208, 1213 और 1205। तो सही आंसर क्या होगा? चंगेज खान के नेतृत्व में मंगोलों ने पूर्वी ईरान में ट्रांसऑक्सियाना पर 1219 में हमला करा था। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट है Zoroaster was a an prophet. Zoroaster एक डैश नबी था, भारतीय, इंडियन, चाइनीज, ब्रिटिश और ईरानी। तो जोरोस्टर जो है एक ईरानी नबी था। ऑप्शन डी हो जाएगा भाई। एमटीएस का है 2022 का क्वेश्चन। नेक्स्ट पे आते हैं। Who among the following built the first European fort in India in the year 1503? निम्नलिखित में से किसने वर्ष 1503 में भारत में पहला यूरोपीय किला बनवाया? पहला यूरोपियन, फर्स्ट यूरोपियन भी कौन थे? तो ये पुर्तगाली ही थे। पहले यूरोपियन भी पुर्तगीज ही थे, वास्को डी गामा। चौदह सौ अठानवे में कालीकट पहुंचता है, है ना। और 1503 में भारत में पहला यूरोपीय किला भी किसके द्वारा बनवाया गया था? तो पुर्तगालीज के द्वारा, यानी पुर्तगीज के द्वारा ही। तो ऑप्शन जो होगा आप सबका यहाँ पे डी सही आंसर होगा। क्या नाम था? फोर्ट एमेनुअल।
फोर्ट एमेनुअल, ठीक है, ऑप्शन डी सही हो जाएगा भाई। 1503 में भारत में पहला यूरोपीय किला फोर्ट एमेनुअल पुर्तगीज के द्वारा ही बनवाया गया था। पहले भारत आने वाले यूरोपीय भी जो है वो पुर्तगीजी थे, लास्ट तक रहते गोवा में 1961 तक। नेक्स्ट देखो, देखिए अभी हमारा एक और टॉपिक यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। इसमें फॉरेन इन्वेजन के बाद जो है वो है दिल्ली सल्तनत। दिल्ली सल्तनत के स्लेव किस किस वंश का शासन रहा, इन वंश से या इन डायनेस्टी से या दिल्ली सल्तनत से क्या क्वेश्चन है जो एसएससी ने अपने एग्जाम में पूछे हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सबसे पहले है स्लेव डायनेस्टी, 1206 से लेके 1290 तक इस वंश का शासन रहता है। फिर है खिलजी डायनेस्टी, खिलजी वंश 1290 से 1320 तक इस वंश का शासन रहता है। उसके बाद है तुगलक डायनेस्टी, 1320 से लेके तेरह सौ अट्ठानवे तक इस वंश का शासन रहता है। तेरह सौ अट्ठानवे में तैमूर भारत पर हमला करता है। सैयद डायनेस्टी, खिजर खान इस वंश का संस्थापक होता है, 1414 से लेकर चौदह सौ इक्यावन तक शासन रहता है। और लोधी डायनेस्टी चौदह सौ इक्यावन से 1526 तक इनका शासन रहता है। एक एक करके हम लोग इनके बारे में पढ़ेंगे, इनकी इंपॉर्टेंट शासकों के बारे में जानेंगे, क्या क्या खास बात है जो हमसे अक्सर से पूछता है भाई। चलिए दिल्ली सल्तनत से अपनी क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। The office of Diwan Insha dealt with which affair in administration? प्रशासन में दीवान इंसा का कार्यालय किस मामले से संबंधित था? सैन्य, धार्मिक मामले, वित्त और राज्य पत्राचार मामला। राज्य पत्राचार, धार्मिक, रिलीजियस, मिलिट्री। तो सही आंसर क्या होगा? दीवान इंसा जो है वो स्टेट कॉरेस्पॉन्डेंस हो गया है, यानी राज्य पत्राचार से संबंधित है। ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका? डी। फाइनेंस जो है वो किसके पास होता है? दीवान विजारत। वी से वित्त, वी से विजारत, दीवान विजारत। धार्मिक अफेयर हो गया, रिलीजियस अफेयर जो है धार्मिक मामले, ये किसके पास है? दीवान रिसालत, दीवान रिसालत। और मिलिट्री वाले जो है ये दीवान अर्ज। अब एक चीज मैं आप सबको यहाँ पे बताऊं, तीन विभाग ऐसे हैं जिनकी स्थापना से हम सबसे पूछता है कि इनकी स्थापना किसने करी थी। वित्त विभाग की स्थापना किसने करी थी? तो अलाउद्दीन खिलजी पहला शासक था जिसने स्थायी सेना की नींव रखी थी और नगद वेतन देने की शुरुआत करता है अलाउद्दीन खिलजी। सैन्य विभाग की स्थापना कौन करता है? बलबन सैन्य विभाग की स्थापना करता है। और दीवाने कोही या अमीर कोही, ये था कृषि विभाग। इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा। तुगलक डायनेस्टी ही ऐसी है जिसने कृषि के लिए काम करा था, मोहम्मद बिन तुगलक।
ठीक है, तो यहाँ दीवान ए इंसा राज्य पत्राचार स्टेट कॉरेस्पॉन्डेंस से हो गया है ऑप्शन डी। दीवान ए विजारत फाइनेंस से ध्यान रखेंगे, दीवान ए रिसालत रिलीजियस अफेयर से हो गया है, दीवान ए अर्ज सैन्य से हो गया है। सल्तनत काल में सैन्य विभाग की स्थापना बलबन के द्वारा की गई थी, वित्त विभाग की स्थापना अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा की गई थी और दीवान कोही आमिर कोही कृषि विभाग की स्थापना मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा की गई थी। दीवान बंदगान दासों के लिए अलग से विभाग की स्थापना फिरोज शाह तुगलक ने करी थी। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। Who was the Sultan of Delhi at the time of establishment of Vijayanagar Empire? Vijayanagar साम्राज्य की स्थापना के समय दिल्ली के सुल्तान कौन थे? विजयनगर की स्थापना होती है 1336 में। कौन करता है? हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों के द्वारा जो है इसकी स्थापना की गई थी। तेरह में बहमनी साम्राज्य की स्थापना होती है, बहमनी एम्पायर की स्थापना होती है। इसकी स्थापना कौन करता है? तो अलाउद्दीन बहमन शाह या हसन गंगू ध्यान रखेंगे। हसन गंगू के द्वारा जो इसकी स्थापना की जाती है। तो इस समय किसका शासन था? नसीरुद्दीन महमूद, इल्तुतमिश, मोहम्मद बिन तुगलक और अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी खिलजी वंश का शासक था। इसका शासन बारह सौ छियानवे से लेकर तेरह सौ सोलह तक रहता है। मोहम्मद बिन तुगलक ये तुगलक वंश का शासक था। इसका शासन तेरह सौ पच्चीस से लेकर तेरह सौ इक्यावन तक रहता है। इल्तुतमिश गुलाम वंश का शासक था और इसका शासन बारह सौ ग्यारह से लेकर बारह सौ छत्तीस तक रहता है। तेरह सौ छत्तीस और तेरह सौ सैंतालीस इस ड्यूरेशन में आते हैं। तो मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में जो है विजयनगर साम्राज्य की स्थापना और बहमनी साम्राज्य की स्थापना होती है। तो ऑप्शन आप सब यहाँ पे डी सही आंसर, सी सही आंसर कर देंगे। ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक ये जो है भाई कृषि विभाग की भी स्थापना करता है। मोहम्मद बिन तुगलक का एक और खास पॉइंट है, इसको जूना खान कहते हैं। तुगलक वंश की स्थापना गयासुद्दीन तुगलक करता है तेरह सौ बीस में और जूना खान के द्वारा बनाया गया लकड़ी का महल, यह ऐसा लिखता है मंडप में दबकर या एक षड्यंत्र के तहत गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु हो जाती है और मोहम्मद बिन तुगलक राजा बनता है। पूरे सल्तनत काल में सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा विद्वान शासक था, लेकिन दूसरों के सुख के प्रति उपेक्षा भाव रखता था, इसलिए इसे रक्त पिपाशु भी कहा गया है। मोहम्मद बिन तुगलक। आगे बढ़ाते हैं क्लास, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। Which of the following systems of the Delhi Sultanate had influence on the Bahmani and Vijayanagar kingdoms? Delhi सल्तनत की निम्नलिखित में से किस प्रणाली व्यवस्था का बहमनी और विजयनगर साम्राज्यों पर प्रभाव था?
दिल्ली सल्तनत के निम्नलिखित में से किस प्रणाली व्यवस्था का बहमनी और विजयनगर साम्राज्यों पर प्रभाव था? वलीस, चहलगनी, बिटिकची और इक्तादारी प्रणाली। तो ये प्रणाली थी इक्तादारी। ऑप्शन क्या होगा आपका? डी सही आंसर होगा। इक्तादारी प्रणाली को स्टार्ट कौन करता है, फिर इसको बंद कौन कर देता है भाई, और फिर इसको रीस्टार्ट कौन करता है। तीन तरह के क्वेश्चन यहां से बनते हैं। ई से इक्ता, ई से या आई से इक्ता और आई से ही इल्तुतमिश बनाओ। इक्ता प्रणाली को शुरू कौन करता है? तो इल्तुतमिश के द्वारा जो है इसे स्टार्ट किया जाता है। इसको बंद कर देता है अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी जो है इसे बंद कर देता है। इसे रीस्टार्ट करने का काम करता है फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक इसे रीस्टार्ट करता है और इसी का प्रभाव जो है बहमनी और विजयनगर एम्पायर पर भी रहता है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। Who among the following was the head of the Diwan Insa department under the Delhi Sultanate? निम्नलिखित में से कौन दिल्ली सल्तनत के अधीन दीवान इंसा विभाग का प्रमुख था? दबीर खास, बरीद मुमालिक, अमीर दाद और वकील दर। वकील जो होता था वो शाही घराने को नियंत्रित करने का काम करता था, वो शाही घराने का नियंत्रक था वकील। अब जिसके जो अमीर है कानून उसके हिसाब से आप यूं कह सकते हैं ये कानून वाला था भाई, कानून मंत्री था, ठीक है। बरीद मुमालिक ये क्या मामला चल रहा है कैसे पता चलेगा? ये पता चलेगा पत्राचार से, यानी आप यूं कह सकते हैं गुप्तचर या पत्राचार वाला हो गया, सूचना है गुप्तचर, ये बरीद मुमलिक के मुमालिक के पास था। तो ये तीनों ही गलत हो गए हैं यहां से, सही आंसर हो गया है बरीद खास, जो दीवान इंसा विभाग का प्रमुख होता था। ऑप्शन क्या हो जाएगा आप सबका यहाँ पे इसका ए सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। मुमालिक मतलब क्या मामला चल रहा है, यानी सूचना और गुप्तचर वाला हो गया है। अमीर इदाद अमीर के हिसाब से कानून यानी कानून, वकील जो शाही घराने का नियंत्रक था। तो ऑप्शन जो होगा आप सबका यहाँ ए सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट पे आइएगा। The tomb of Razia Sultan in the state of Haryana is made of which building material? Haryana राज्य में रजिया सुल्तान का मकबरा किस निर्माण सामग्री से निर्मित है? लाल बलुआ पत्थर से, ग्रेनाइट से, संगमरमर और बैक्ड बाइक्स पकी हुई ईंटों से। तो रजिया सुल्तान का मकबरा बैक्ड बाइक से ब्रिक से बना हुआ है, पकी हुई ईंटों से। रजिया सुल्तान से दो तीन तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो आप सबको याद रखने हैं। फर्स्ट वन तो ये जो है भाई, फर्स्ट मुस्लिम महिला महिला मुस्लिम महिला शासिका थी। इनका शासन जो है वो 1236 से लेके 1240 तक रहता है। 13 अक्टूबर 1240 तो इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि 13 अक्टूबर 1240 को कैथल के समीप डाकुओं ने जो है इनकी हत्या कर दी थी। ठीक है, इनको अल्तुनिया के साथ शादी होती है। अल्तुनिया इन्हें जो है कहां पर कैद रखता है? किला मुबारक में। अब पूछे आप सबसे कि किला मुबारक कहाँ पे है, तो आप क्या कहोगे? किला मुबारक बठिंडा में है, जहां पे इसको। और एक ये ध्यान रखना है कि इसका मकबरा दक्षिण एशिया की पहली महिला मुस्लिम शासिका हो गई जिसका मकबरा है कैथल में, हरियाणा में, जो बैक ब्रिक से यानी पकी हुई ईंटों से बना हुआ है। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, during the Sultanate of Delhi the term ulema was associated with. Delhi सल्तनत के दौरान उलेमा शब्द का संबंध जो है वो किससे था? लॉन थियोलॉजियंस एंड जूरिस्ट, विद्वान धर्मशास्त्री और न्यायशास्त्री, कमांडर इन चीफ प्रमुख कमांडर, पोस्टल ऑफिसर डाक अधिकारी, विलेज रेवेन्यू ऑफिसर ग्राम राजस्व अधिकारी। तो उलेमा जो होते थे वो लॉन थियोलॉजियन एंड जूरिस्ट यानी विद्वान और धर्मशास्त्री और न्यायशास्त्री जो होते थे, उन्हें क्या कहा जाता था दिल्ली सल्तनत के समय? उलेमा कहा जाता था। नेक्स्ट देखो, Who among the following was the daughter of Iltutmish, a ruler of slave Mamluk dynasty? निम्नलिखित में से कौन गुलाम और मामलुक वंश के शासक इल्तुतमिश की बेटी थी? इल्तुतमिश से पूछा जाता है, एक तो इसने भैया इक्ता प्रणाली स्टार्ट करी थी, दूसरा कैपिटल राजधानी जो है वो लाहौर से दिल्ली लेके आया था, अधूरे कुतुब मीनार को इसने पूरा करवाया था, कुतुब मीनार जो है इसने कंप्लीट करवाने का काम करा था। ठीक है, अब इसकी डॉटर जो थी वो कौन थी? रजिया सुल्तान। रजिया सुल्तान का शासन 1236 से लेके 1240 तक रहता है, जबकि इल्तुतमिश जो है इसका शासन 1211 से लेके 1236 तक रहता है। 1211 से लेके 1236 तक जो है इल्तुतमिश का शासन रहता है, और 1236 से लेके 1240 तक जो है इसका शासन रहा था, तो आप कहेंगे रजिया का। नेक्स्ट देखो, under the Delhi Sultanate a religious tax dash was imposed on the wealthy and rich Muslim in India. Delhi सल्तनत के अधीन भारत के धनवान मुसलमानों पर एक धार्मिक कर टैक्स लगाया गया था। फिरोज, मामलूक, जकात और किस्मत।
तो ये धार्मिक कर अमीर मुसलमानों पर लगाया गया था, इसका नाम था जकात। एक जजिया होता है गैर मुसलमानों पर लगाया जाने वाला टैक्स। जजिया ब्राह्मणों पर किसने लगाया था? फिरोज शाह तुगलक ने। जजिया को बंद किसने कर दिया था? अकबर ने। इसको फिर से स्टार्ट किसने करा था? तो औरंगज़ेब ने। तो यहाँ से ये भी क्वेश्चन आप सबसे पूछे जाते हैं भाई। नेक्स्ट देखो, in which year was Razia removed from throne of Delhi Sultanate? Razia को दिल्ली सल्तनत के सिंहासन से किस वर्ष हटाया गया था? भाई 1244 तो नहीं, 1240 में तो मृत्यु हो जाती है, 1236 में शासिका बनती है, 1238 भी नहीं है, 1240 शासन जो है मैंने आप सबको पहले बता दिया है, रजिया का शासन 1236 से लेके 1240 तक रहता है। तो ऑप्शन जो होगा आप सबका यहाँ इस क्वेश्चन का बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, who composed Tabaqat Nasiri in Delhi Sultanate period? Delhi सल्तनत काल में तबाकत नसीरी की रचना किसने की थी? हसन निजामी, अमीर खुसरो, मिनहाज सिराज और जियाउद्दीन बर्नी। सही आंसर क्या होगा? तबाकत नसरी की रचना मिनहाज और सिराज के द्वारा की गई थी। अमीर खुसरो तबला के आविष्कारक हैं, कवाली के जनक हो गए हैं, दिल्ली सल्तनत के सात राजाओं के दरबार में रहते हैं, तोते हिंद पैरेट ऑफ इंडिया कहलाते हैं, पैरेट ऑफ इंडिया भी कहलाते हैं। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। Zafar Khan was a famous general of which of the following rulers of Delhi Sultanate? Zafar Khan Delhi सल्तनत के निम्नलिखित में से किस शासक का प्रसिद्ध सेनापति था? अलाउद्दीन खिलजी, इल्तुतमिश, मोहम्मद बिन तुगलक और बलबन। तो जफर खान जो है वो अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति था। ऑप्शन जो होगा आप सबका ए सही आंसर होगा। अलाउद्दीन खिलजी का शासन जो है बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह तक रहता है। इल्तुतमिश का शासन जो है वो बारह सौ ग्यारह से बारह सौ छत्तीस तक रहता है। मोहम्मद बिन तुगलक का शासन तेरह सौ पच्चीस से लेकर तेरह सौ इक्यावन तक रहता है और बलबन का शासन बारह सौ छियासठ से बारह सौ छियासी तक रहता है। बलबन गुलाम वंश का था भाई, गुलाम वंश में शासन करता है। सैन्य विभाग की स्थापना इसने करी थी बलबन ने। कृषि विभाग की स्थापना मोहम्मद बिन तुगलक ने करी थी। नहरों का निर्माण करवाने वाला पहला शासक अगर आप सबसे पूछे तो गयासुद्दीन तुगलक था, the founder of the Tughlaq dynasty. ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। ऑप्शन जो होगा आपका ए सही आंसर हो जाएगा।
Which of the following combination of ruler predecessor is correct with respect to the Delhi Sultanate? निम्नलिखित में से कौन सा शासक पूर्वाधिकारी का संयोजन दिल्ली सल्तनत के संदर्भ में सही है? इसका मतलब है बाद वाला पहले आएगा, पूर्वाधिकारी बाद वाला पहले आएगा। अब अलाउद्दीन खिलजी राजा बनता है बाद में, दो नंबर, क्योंकि दो ही बंदे हैं। जलालुद्दीन खिलजी बनता है पहले, जलालुद्दीन खिलजी बनता है पहले नंबर पर, उसके बाद राजा बनता है अलाउद्दीन खिलजी। मोहम्मद तुगलक बनता है पहले, उसके बाद बनता है फिरोज शाह तुगलक। गयासुद्दीन तुगलक बनता है पहले, उसके बाद बनता है मोहम्मद बिन तुगलक, है ना। गयासुद्दीन तुगलक का शासन रहता है कब से कब तक? 1320 से लेके 1325 तक रहता है। मोहम्मद बिन तुगलक का शासन जो है वो 1325 से लेके 1351 तक। फिरोज शाह तुगलक का शासन जो रहता है 1351 से 1388 तक। जलालुद्दीन खिलजी का शासन रहता है 1290 से 1296 तक। अलाउद्दीन खिलजी का शासन रहता है 1296 से 1316 तक। अगर आप सब देखें तो एक दो एक दो एक दो, ये वाला दो एक, वही तो है पूर्वाधिकारी का संयोजन, यानी बाद वाला पहले आएगा। थोड़ा क्वेश्चन को समझना है, कहीं आप दूसरे ऑप्शन पहले को, ये तो पहले गलत हो रहा है, दूसरे ऑप्शन को पढ़ो और आप टिक कर दो, गलत हो जाएगा। ये तीनों ऑप्शन गलत हैं, ऑप्शन जो होगा पहला सही आंसर हो जाएगा। पूर्वाधिकारी का संयोजन है तो ऑप्शन ए पे आना है। नेक्स्ट देखो इसके बाद, Who among the following rulers ruled before Prithviraj Chauhan over Delhi? निम्नलिखित में से किस शासक ने दिल्ली पर पृथ्वीराज चौहान से पहले शासन करा था? पृथ्वीराज चौहान से आप लोग पढ़ के आते हैं बैटल ऑफ तराइन, है ना, और कुछ याद ना हो बस ये जरूर याद रखना है क्योंकि अलग से पूछे जाते हैं। Battle of Tarain first battle ग्यारह सौ इक्यानवे और सेकंड बैटल जो है ये ग्यारह सौ बानवे। गयासुद्दीन बलबन का शासन जो है वो कब से कब तक रहता है? बारह सौ छियासठ से बारह सौ छियासी तक। जलालुद्दीन खिलजी का शासन कब से कब तक रहता है? बारह सौ नब्बे से बारह सौ छियानवे तक। कुतुबुद्दीन ऐबक का शासन बारह सौ छह से लेके बारह सौ दस तक। पृथ्वीराज से पहले शासन करा है, ग्यारह सौ बानवे में पृथ्वीराज की हार होती है, तो ये तो बारह सौ बारह सौ है, मतलब ये बाद वाले हैं, गलत हो जाएगा, गलत हो जाएगा, गलत हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन सही आंसर होगा? बी ऑप्शन। अनंगपाल जो है, अनंगपाल तोमर, ये पहले पृथ्वीराज चौहान से पहले शासन करते हैं, तो ऑप्शन जो होगा आप सबका यहाँ पे इस क्वेश्चन का बी सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए थ्री हंड्रेड तक हमारे आज इस क्लास में क्वेश्चन होते हैं भाई हिस्ट्री के, इससे आगे पढ़ेंगे नेक्स्ट सेशन में। तब तक आप सब भी पढ़ते रहिएगा, सेशन को शेयर कर दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Thank you and have a nice day.